नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ विवेक। Jet Airways का परिचालन 18 अप्रैल 2019 से बंद है। संकट में फंसी इस Airlines को लेकर अब एक अच्छी खबर सामने आई है। खबर है कि अब Jet Airways जल्द ही नई उड़ान भर सकती है। National Company Law Tribunal की मुंबई बेंच ने कुछ शर्तों के साथ Jet Airways के लिए Kalrock Capital और Murari Lal Jalan के रिजोल्यूशन प्लान को मंजूरी दे दी है। NDTV के सूत्रों के हवाले से ये खबर सामने आई। समाधान योजना के अंतर्गत NCLT ने Director General of Civil Aviation और Aviation Ministry को कर्जे से जूझ रही Jet Airways को स्लॉट अलॉट करने के लिए 90 दिन का वक्त दिया है। रेजोल्यूशन प्लान के अनुसार सफल बोलीकर्ता ने Jet Airways के revival के लिए 1375 करोड़ रुपए कैश निवेश करने का प्रस्ताव रखा है। इसमें कहा गया है कि NCLT की मंजूरी मिलने के बाद 6 महीने के भीतर 30 एयरक्राफ्ट्स के साथ Airlines फिर से कामकाज शुरू कर देगी। हालांकि Jet Airways को उसके घरेलू और इंटरनेशनल रूट दिए जाने की समस्या अब तक अनसुलझी है। इसकी 30 विमानों के साथ Jet Airways की फुल सर्विस एयरलाइन के तौर पर स्थापित करने की योजना है। गौरतलब है कि एक समय 120 प्लेन्स का बेड़ा रखने वाले और दर्जनों घरेलू और सिंगापुर, लंदन और दुबई जैसे स्थानों पर इंटरनेशनल फ्लाइट संचालित करने वाले Jet Airways को अप्रैल 2019 में अपनी सभी उड़ानें बंद करने को मजबूर होना पड़ा था। प्रतिद्वंदी एयरलाइन कंपनियों की फ्लाइट्स की कम कीमत के कारण इसे भारी घाटा उठाना पड़ा था। विमानों का परिचालन रुकने के समय एयरलाइन को वित्तीय और परिचालन लेनदारों को तीस हजार करोड़ रुपए देने थे। NCLT की मंजूरी के बाद Jet Airways के शेयर में उछाल देखा जा रहा है। दोपहर दो बजकर चालीस मिनट पर यह चार दशमलव नौ छह फीसदी ऊपर होकर निन्यानवे दशमलव चार पाँच फीसदी के स्तर पर पहुंच गया है। कारोबार के दौरान इसमें पाँच फीसदी का अपर सर्किट भी लगा है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।